नमस्कार दोस्तों, मैं आपको आज इस वीडियो के माध्यम से घर बैठे अपने मोबाइल से pan card बनाने का तरीका बताऊंगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, जेएम टेक्निकल चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसा कोई भी नया वीडियो आएगा तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको गूगल पे सर्च करना है I T R E filing. इसमें आपको जो सबसे पहला ही लिंक आएगा income tax India e filing dot G O V dot in, तो इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस आएगा। इसमें एक ऑप्शन दिया हुआ है इंस्टेंट पान थ्रू आधार। आपके आधार कार्ड से आप अपना pan card बनवा सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में है। तो चलिए अब इस पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद में फिर आपके सामने एक ऐसा और इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे पहले इजी एंड पेपरलेस प्रोसीजर है और get PAN card within ten minute, दस मिनट के अंदर अंदर अपना जो pan card है वो आपके हाथ में आ जाएगा। और इसमें जो आप एक फिजिकली pan card बनवाते हो और ये डिजिटलाइज pan card बनाते हो, इसका प्रोसेस दोनों वैल्यू की दोनों की सेम है। और इसमें आपको खास बात ये ध्यान रखना है, इसमें आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना जरूरी है। तो दोस्तों अभी सबसे पहले आपको नया बनवाने के लिए गेट न्यू pan card पे क्लिक करना है। दोस्तों सबसे पहले अपने को यहाँ पे अपना जो आधार कार्ड का नंबर है वो टाइप करना है। फिर आपको जो ये कैप्स कोड लिखा हुआ है वो आपको यहाँ पे सिंपली टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद में आपको यहाँ पे जो क्लिक मार्क दिया हुआ है I confirm that, इस पे आपको क्लिक मार्क पे क्लिक कर देना है। फिर आपको जनरेट आधार ओ टी पी पे क्लिक करना है। दोस्तों जो आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर पे आपका ओ टी पी भेज दिया गया है। जैसे ही आपका ओ टी पी आता है वो आपको ओ टी पी सिंपली यहाँ पे टाइप कर देना है। दोस्तों ओ टी पी डालने के बाद में यहाँ आपको क्लिक मार्क करना होगा। क्लिक मार्क करने के बाद में आपको validate Aadhaar O T P and continue पे क्लिक करना है। दोस्तों ओ टी पी क्लिक करने के बाद में आपके सामने जो आधार का पूरा बायोडाटा है वो आपके सामने आ जाएगा। जो आधार कार्ड पे नेम है और डेट ऑफ बर्थ है और मोबाइल नंबर, ईमेल I D जो भी है वो आपको सेम टू सेम आपके pan card में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। आप इसमें अभी यहाँ पे कोई चेंज का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, आप इसमें कोई चेंज नहीं कर सकते हैं। ये डायरेक्ट आधार कार्ड के हिसाब से pan card को बना दिया जाता है, वो भी डिजिटलाइज pan card है। और इसमें आपको फायदा ये है कि इंस्टेंटली आपको pan card है वो मिल जाता है। दोस्तों ये पूरा बायोडाटा कंप्लीट है। उसके बाद में आपको I accept that पे आपको क्लिक मार्क कर देना, फिर आपको सबमिट pan card रिक्वेस्ट पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में thank you we are validating your detail, ये आपको दस मिनट के अंदर अंदर आपके मोबाइल नंबर पे आपका pan card नंबर भेज दिया जाएगा और दस मिनट के बाद में आप अपना जो pan card है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। और दस मिनट के बाद में आपका pan card download करने के लिए आपको सिंपली क्लिक स्टेटस पे आपको चेक स्टेटस पे आपको क्लिक करना है।
उसके बाद में आपको यहाँ पे अपना जो आधार कार्ड है वो नंबर डालना है। आधार कार्ड का नंबर डालने के बाद में यहाँ पे जो एक कैप्स कोड लिखा हुआ है ये आपको सिंपली यहाँ पे टाइप कर देना है। कैप्स कोड डालने के बाद में आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करोगे उसके बाद में आपके उसी मोबाइल नंबर के अंदर दोबारा एक ओ टी पी जाएगा, वो ओ टी पी आपको यहाँ डालना है। जैसे ही आपके मोबाइल नंबर पे ओ टी पी आता है वो सिंपली आपको ओ टी पी यहाँ पे डाल देना है। ओ टी पी डालने के बाद में आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करोगे तो आपका जो pan card है वो बिल्कुल सफलतापूर्वक अलॉटमेंट कर दिया गया है। और आपका जो पी डी एफ डाउनलोड करने के लिए आपको डाउनलोड पान पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आपका पी डी एफ डाउनलोड हो जाता है तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ होता है उस डेट ऑफ बर्थ से आपका ये पी डी एफ है ये ओपन होगा। जो पी डी एफ का पासवर्ड होता है वो आपका डेट ऑफ बर्थ है, ये आपको खास ध्यान रखना है। तो ये देखिए आपके सामने आपका जो pan card है वो बिल्कुल दस ही दस मिनट के अंदर अंदर बन के तैयार हो गया है। और इसका आप अपना कलर प्रिंट निकाल के और लेमिनेशन करके आप अपने पास रख सकते हैं। ये हर जगह आपका वैलिड रहेगा। और इसमें एक खास बात ये है क्योंकि इसमें एक साइन नहीं आता है किया हुआ, और इसमें साइन किया हुआ अपलोड करने की भी इसमें कहीं ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। और इसमें आपका जो फिंगर है वो ही अटैच है, जो आपका पूरा आधार कार्ड का डाटा है वो इसमें अपडेट किया हुआ है। तो इसमें आपको साइन डालने की कोई जरूरत नहीं रहेगी। आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, ताकि ऐसा किसी को भी नया अपना pan card बनवाना हो तो वो अपना आसान तरीके से फ्री में पैन कार्ड बनवा सके। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।